तो हेलो दोस्तों, welcome to my blog. दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये वाली मेरी ट्रेन है और चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि इस ट्रेन के अंदर क्या है। पूरी की पूरी ट्रेन लोडेड है, आप समझ जाओगे किस चीज़ से, मैं आपको दिखाता हूं, देखते रहिए दोस्तों। ट्रेन पूरी पैक है, आप देख सकते हैं पन्नियां वगैरह लगी हैं क्योंकि बारिश का मौसम चल रहा है। और आप बगल में भी देख सकते हैं एक ये मालगाड़ी खड़ी हुई है जो मालगाड़ी बंद है और इस मालगाड़ी के इंजन का जो पेंटो है वो डाउन है। ये मालगाड़ी बंद है, ब्लू कलर की मालगाड़ी है। ये कोचिंग डिब्बे जैसे लग रहे हैं, लेकिन ये दोस्तों कोचिंग डिब्बे नहीं होते हैं, इनके अंदर ट्रैक्टर या कार जाती है, इसीलिए इनको पैक कर दिया गया है, पूरी तरह से बेल्ट कर दिया गया है। तो चलिए दोस्तों मैं आपको दिखाता हूं कि मेरी ट्रेन के अंदर क्या भरा हुआ है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मेरी ट्रेन के अंदर भरा हुआ है मक्का, पूरी की पूरी लोडेड है मक्का से। आप देख सकते हैं नीचे मक्का निकल रही है, इसमें फैल रही है मक्का। ये देखिए दोस्तों, दोस्तों प्रॉपर सील की गई है पूरी ट्रेन। आप देख सकते हैं इसमें बोल्ट लगा हुआ है और बोल्ट को टेढ़ा करके वेल्डिंग कर दी गई है, जिससे कि एक भी गेट इसका खोला नहीं जा सकता है। तो दोस्तों और भी आपको दिखा देता हूं इसके गेट, और आप देख सकते हैं हर गेट पर बोल्ट लगा दिया गया है, हर गेट पर बोल्ट लगाकर इसको टेढ़ा कर दिया गया है, जिससे कि ये बोल्ट खोलने में असंभव है। ये वहीं खुलेगा जहां से ये लोडिंग होके आ रही है और इसमें मक्का लदी हुई है। देखिए इस पर साफ-साफ लिखा हुआ है M A I Z E, ये इस कहाँ से कहाँ तक जा रही है ये वो चीज़ लिखी हुई है और इसके अंदर मक्का ही मक्का भरी हुई है। दोस्तों ये देखिए ये ट्रेन बगल में खड़ी हुई है हमारे और ये ट्रेन बंद है क्योंकि इसका जो पेंटोग्राफ होता है ये वाला या ये वाला दोनों ही डाउन है। ये इलेक्ट्रिक इंजन है डब्ल्यू ए जी नाइन। और दोस्तों आइए दिखाता हूँ आपको, मक्का बाहर फैली भी रहती है इसमें, जिससे कि आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि इस ट्रेन के अंदर क्या है। पूरी की पूरी ट्रेन एकदम पन्नी से पैक कर दी गई है, बोल्ट से टाइट कर दी गई है। आप देखिए काफ़ी सारी मक्का फैली हुई पड़ी है यहाँ पर। ये देखिए दोस्तों, ये मक्का अक्सर करके कासगंज से, कासगंज के पास एक उझानी जगह है, वहाँ से लोड होके ऑल ओवर इंडिया में सप्लाई होती है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं। दोस्तों इंडियन railway के ऐसे ही बेहतरीन ब्लॉग्स देखने के लिए मेरे चैनल RailwayJasoos को यूट्यूब, फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लीजिए।